चलिए टाइप आफ सर कैपिटल सर वही जो आपने स्टार्टिंग से सीखा हुआ है सर कैपिटल एसेट के टाइप यानि एसेट्स दो तरीके के हो सकते हैं सर टाइप की बाद करें या तो हो सकता है एसेट्स लॉंग ट्रम या तो एसेट्स हो सकता है लॉंग ट्रम या हो सकता है आपका short term है ना दो तरीके के assets हो सकते हैं या तो हो सकता है sir long term या हो सकता है आपका short term यानि long term और short term sir accounts को और income tax को बिल्कुल separate लेके चलिएगा real life के अंदर कुछ चीज़े connected होगी और कुछ चीज़े बिल्कुल दूर दूर तक connected नहीं होगा accounts के अंदर हमने पढ़ाए कि any kind of assets which is convert within a one year called as a current assets या short term assets और अगर कोई assets है जिसको कि हम एक साल के अंदर cash में convert नहीं करते that is called as a long term assets लेकिन income tax में ऐसा नहीं है income tax में categorize कर दिया गया assets को बोला गया भया मैं आपको long term समझा देता हूँ देखो definition कितने अच्छी बता है इसने कि भया long term assets क्या होता है बोलता है जो ऐसे short term नहीं है वो long term है अब law की definition पढ़ लेजे law में क्या बोला गया कि जो assets short term नहीं है वो क्या है और short term का उन्होंने definition define कर दिया है तो मैं simple सी बात है law के language पे नहीं जा रहा एक common layman language के इसाफ से बात करता हूँ यहाँ पे इसको category डिवाइस कर दिया के sir long term assets हम उसको बोलेंगे अगर आपको long term समझ में आगा है तो बाकि short term समझ में आई जाएगा long term हम assets उसको बोलेंगे इसको तीन category में बाट देंगे sir एक हो गया हमारा fix immovable assets जिसको मैंने बोल दिया land and building एक हो गया sir shares और bond इसका मतलब sir आपने reliance के share खरीद लिए तो वो भी capital assets है और अगर आपने reliance के share खरीद लिए तो capital assets है और अगर आपने debenture भी खरीद लिए तो भी capital assets है इसके अलावा अब बोला गया other इसके इलावा बोला गया other other में क्या क्या आ जाएगा मैं list बताता जाऊँगा ठीक है न land and building में तो कोई list नहीं बताना आपको पता है sir land and building है shares और bond के अंदर list बतानी की जुरत नहीं है आपका कोई भी shares और bond दो तरीके को हो सकते हैं जिन्होंने business study पढ़ा हो या फिर आगे आपने पढ़ा हो तो उनको पता होगा कि share दो टाइप के होते हैं एक ऐसा share होता है जो कि listed होता है एक ऐसा share होता है जो कि unlisted होता है सर लिस्टिड share क्या होता है आज अगर जो बच्चे SOL में है तो आज उनका seminar था आप लोगों के पास message भी आया होगा कि सर आज हम कुछ security analysis से बाते बताएंगे तो ऐसा कौन सा है जो कि हम listed बोलेंगे एक होगा listed और एक होगा listed सर अब shares के भी दो परकार है या तो होगा preference share capital या होगा equity share ये तो पताई ना या तो preference share capital होगा या फिर goodbye share capital होगा अगर listed share है तो इसके rule अलग है unlisted share है तो इसके rule अलग है other assets में क्या क्या होगा ये बताओ गोल्ड होगा और क्या होगा सर, machinery सर और क्या होगा और भी any other हो सकते है ऐसे जैसे कि business के लिए मान लेते हैं laptop car, business वालों के लिए personal वालों नहीं है और personal वालों के लिए वही sculpture, painting, drawing, art वो सारा आजाएगा तो बोला गया land और building के लिए हम 24 मेने का, पहले न ये भी 36 मेने हुआ करता था, लेकिन law में वदलाव किया गया, और बोला गया सर, जो land and building है, इसके लिए हम रखेंगे 24 मेने से अगर जादा है, 24 मेने से greater है, तो हम उसको बोलेंगे सर, ये क्या है, long term है, अगर 24 मेने से जादा है, अगर business के लिए तो आए नहीं, खीक है न, तो मेरा laptop अगर मेरा business के नाम पे, अब देखो business के लिए कैसे पता चले, business के ID पे बिल हो, business के ID पे सारा document है, तो अगर मैं अपना laptop या अपना मैं ये board, अगर मैं बोलू तो that is a my capital assets, लेकिन यही board आप घर पे लेके अपने personal use के लिए कर रहे हो, तो not a business, a capital assets, simple सी बात है, सर अगर आपका land or building है न, तो आप short term और long term define कर ले के लिए क्या करोगे, 24 महिने का समय लोगे, अगर 24 मंद से अबब है, तो that is क्या माना जाएगा आपका long term, या 24 से आपका less than ये 24 है, तो आपका माना जाएगा short term, ठीक है, आगे कहा गया सर, bond और shares के लिए listed ह तो वहाँ पे आप 12 महिने का हिसाब किताब मानोगे, और unlisted है, तो वहाँ भी आपको 24 महिने का हिसाब किताब मानना पड़ेगा, प्रिफरेंच शेयर के लिए बोला गया भीया, 24 महिने का हिसाब किताब चलेगा, weather listed और non listed, बाकी सभी को बोला गया कि 36 महिने का हिसाब किता लेके हम चलेंगे पहले यहां तक देखिए इसी को मैंने कोसिस किया है कि एक चार्ट मैं आपको समझा दू यानि हमारा एसेट्स हो सकता है लॉंग ट्रम अब मैं बोलू मैं बिल्डिंग को मैं बेच देता हूं आठ महीने के अंदर तो बताओ लॉंग ट्रम कैपिटल मैंने बोला मैंने शेयर छे महने में बेच दिया शॉट ट्रम मैंने बोला बिल्डिंग मैंने 36 महने में बेचा लॉंग ट्रम हो जाएगा मैंने बोला लैप्टॉप मैंने 35 महने में बेच दिया लैप्टॉप के लिए क्या है 36 महने के बाद लॉंग ट्रम 36 महने से बिलो र अलग होता है जो कि हम देखेंगे तो सर आईए देखते हैं कि लॉंग टरम और शॉट टरम के डिफाइन कैसे किया गया मैंने एक सिंपल सा चार्ट बना दिया आप लोगों के लिए ता कि आप लोगों को एक ही पेज़ पे सारी चीज़े समझ में आ जाए और ज्यादा दिमा गीवन है 202,41 या फिर होगा लॉंग टरम में जो की डेफिनिशन गीवन है 2,39 लॉंग टरम की डैफिनिशन देखो लॉंग टरम कैपिटल एसेट विच इस नोट सॉट टरम कैपिटल एसेट यही लिखना है यह लग का एक वी नंबर नहीं नहीं कटेगा चाया दो नंबर का सवाल हो चाह preçoakah पाँच नमर का सवाल हो फूरे मार्क्स मिलें लेकिन शॉटरम को पूरा define किया गया क्या किआ गया कि dois तो ऐसे हैं जो कि 12 महीने वाले होंगे और और कुछ हैसे हैं जो कि कौंसे महीने वाले टरह गूसे पशार प्रिफ्रेंट्से श्यर का आपका Non-listed है आपका Preventure मैं एक बार इसको काट देता हूँ अभी इसको एक बार ध्यान मत दीजिएगा Preventure को मैं यहाँ से हटा रहा हूँ इसको correction करवा देंगे सिर्फ आप Listed Equity Share लीजिए Listed Debenture Listed Bond Listed Government Security Listed Zero Coupon Bond अब इसमें से कुछ एक Word है Bond क्या होता है जैसे देखिए किसी भी company को पैसे की जुरत है अगर किसी भी company को fund की जुरत है तो sir वो fund तीन जगह से arrange कर सकता है सबसे पहले भागा भागा जाएगा वो bank के पास अगर banker ने मदद किया तो ठीक नहीं तो मैं equity share से या preference share से ले लूँआ यानि share capital या फिर मैं दूसरा debenture कर सकता हूँ company की मैं बात कर रहा हूँ यहां से पैसे arrange किये जहां सकते है अगर मैं debenture से करता हूँ in case के मैं debenture से करता हूँ तो अब debenture से पैसे इंतिजाम करने की जिम्मेदारी दो लोग होता है या तो simple सा reliance limited हो सकता है या SBI हो सकता है आपको पता है reliance एक पूरा private organization है और SBI एक थोड़ा सरकारी भी है जिसको हम बोलते है public sector unit तो अगर सरकारी company ऐसे debenture वगरा issue करके पैसे लेती है तो वो debenture को नाम को थोड़ा differentiate करके हम debenture नहीं बोलेंगे हम तो इसको क्या बोलेंगे bond बोलेंगे तो bond और debenture में nothing कोई फरक नहीं है government company जब इस तरीके से करजा लेती है public से तो वो bond शब्द का इस्तमाल करती है और वैसे private limited या limited company इस तरीके से करजा लेती है तो किस शब्द का इस्तमाल करती है debenture अग government company जब करजा लेगी तो government company करजा लोटाईगी भी और 10 रुपए लेके अगर 15 रुपए लोटा रही है तो public बोलेगा सर 10 लोगे और 15 मुझे लोटाओगे अब फिर बाद में बोलोगे पाँच रुपए पे हमें दो क्या tax दो और capital gain दो तो मैं तो आपी को वापस दे रहा हूँ तो government ने कुछ ऐसे bond को exempt कर दिया बोला भाईया ये bond ऐसे है ही नहीं जिसके profit पे आपको tax देना होगा जो bond आपका यहाँ पे mention था नीचे gold bond ये bond क्या है नाम है security का जैसे की बोल दिया उसने gold bond 1977 फिर gold bond फिर 80 में आया फिर national defense bond gold bond आगया आपका 80 में एक और लेके आए फिर आपका आगया special bearer bond लेके आए फिर अलग-अलग नाम है इसमें हमें जाने की जुरत नहीं है और इसके उपर से कभी भी exam में सवाल पूछा भी नहीं जाएगा तो listed bond हो सकता है listed government security नाम बदल बदल के zero coupon bond zero coupon bond क्या होता है सार मान लेते हैं मैंने बोला कि आपका 10% debenture आप मुझे बताइए अगर 10% debenture बोलू मैं और एक लाख रुपे का debenture है तो इसका interest क्या calculate कर पाएंगे बिल्कुल कर पाएंगे सार interest कितना बनने वाला है इसका 10,000 मैंने बोला debenture है आपका एक लाख रुपे का अब इसके उपर interest calculate करके दिखाईए तो बोलेंगा सार interest कब कैसे calculate करेंगे इसके आगे तो interest आपने दिया ही नहीं बिना interest के नहीं calculate कर सकते है तो कई बार company बोलती है कि भईया हम तुम्हे तुमसे एक लाख रुपे ले रहे हैं और interest की बात छोड़ो हम तुम्हें return कितना कर देंगे सीधी बात है डेड़ लाख रुपे return कर देंगे यानि हम rate of interest specified नहीं बता रहे तो ये वो debenture है जिसके अंदर interest कितने percent है दिख नहीं रहा लेकिन कितने percent है 0% है तो इसी को बोल दिया गया 0 coupon bond बोल दिया गया deep discount bond भी बोल दिया जाता है ऐसे चीजों को तो भला की देखो chapter से कोई लेना देना है नहीं लेकिन आपको पता होना चीए थोड़ी थोड़ी बाते कि सर इसको हम इस तरीके से explain कर सकते हैं बस सर इसके बाद आ जाते है 24 महने में क्या रखा गया land and building सबसे important यही बार-बार सवाल में आएगा या फिर रखा गया non-listed share या फिर लिखा गया non-listed preference share यानि आपका non-listed कहलो unlisted कहलो अब सर unlisted और non-listed क्या है जो share share बजार के अंदर खरीदे और बेचे जाते हैं जो की national stock exchange है NAC या BAC पे उसको बोला जाता है listed share और जो share share बजार में नहीं बिखते उसको बोला जाता है unlisted share जैसे Reliance Company है इसका जो share है ये listed share है क्योंकि इसके share market के अंदर share बेचे और खरीदे जाते हैं ऐसे अगर मैं बताऊ flip card तो flip card के share share बजार में नहीं मिलेंगे कहीं कि आप जाओगे अगर चाहते हो के share market से जाके flip card के share खरीद लो तो नहीं ऐसा है तो ये unlisted shares होंगे इसके पास जो भी होगा ठीक है ना तो listed और unlisted का ये है सर 36 मैने में mutual fund हो गया non-listed bond हो गया non-listed debenture आ गया non-listed government security आ गया all capital assets आ गया सर mutual fund क्या होता है मिला जुला के बहुत सारी चीजों को shares और debenture को जब मिला दिया जाता है तो उसको mutual fund कहते है आपका एक fundamental investment के नाम से एक subject मिलेगा आगे चलके उसके अंदर ये पूरा mutual fund और bond के उपर ही पूरा का पूरा वो subject है जिसमें पढ़ाया जाता है कि what is the mutual fund mutual fund basically मैं बता दू तो आप लोगों के पास अगर 1000 रुपे है आप चाते हो कि आप MRF का share ले लो तो MRF के share की price मैं बता हूँ तो 60,000 रुपे है तो आप नहीं खरी सकते आप MRF का बोलोगा सर आथ थोड़ा सा share दे दो 1000 रुपे के बराबर तो नहीं मिलेगा तो mutual fund company क्या करती है बहुत सारे लोगों से पैसा इखटा कर लेगी आपका share खरीदने का एक ही purpose है सरिफ एक purpose only and only कि share का price बहंगा होगा और हम बेच के कमा लेगा और उसके उपर जो dividend होगा वो हमें मिल जाए तो मैंने क्या करा 60 लोगों को इखटा किया मैंने बोला सब को MRF का share मिलेगा 60 लोगों से इखटा करके मैंने 60,000 रुपे इखटा कर लिया अब जो भी ये मान लेते हैं के 600 रुपे का अगर dividend देती है तो 60 लोगों में मैं 10-10 रुपे क्या करूँगा distribute कर दूँगा जब shares को बेचा जाएगा मान लेते हैं 70,000 में बेचा गया तो जो 10,000 का मुनाफ़ा हुआ वो किसमें बढ़ जाएगा सभी के सभी 60 लोगों में बाट दिया जाता है इस service को देने के बदले में वो क्या लेती है आपसे कुछ commission, कुछ incentive इससे बोला जाता है mutual fund mutual का मतलब बहुत लोगों ने मिलके एक कुछ shares लिया है उसको बोला जाता है mutual fund इसके अंदर आपको दिमाग नहीं लगाना पड़ता जो company है वो दिमाग लगाती है सारी के सारी के कैसे क्या करना है बेसिक सी चीजे है तो सर overall बताओ इतनी देर से मैं बाते करे जा रहा हूँ मतलब क्या है सर या तो 24 मेने वाला 12 मेने वाला हिसाब किताब है 24 वाला है और 36 वाला है 12 मेने में सिर्फ shares वाली की बात करते है 24 मेने के अंदर land and building non-listed shares जो की important है और 36 के अंदर बाकि 36 मेने में आ ही जाएगा gold वगेरा हो गया सारे assets तो ये बाते आपका कौन सा है nature of capital assets पहले यहाँ तक देखिए आपको कोई doubt कोई दिक्कत यहाँ तक बताईए कोई doubt कोई दिक्कत सर ये mutual fund ना all का मतलब पता होना चाहिए debt is equal to bond बिल्कुल ठीक लिख है बताईए इसमें doubt अभी हमने क्या क्या कर लिया फटा फट से quickly अगर revise करें हमने सबसे पहले देखा definition definition में क्या बताया कि भाईया capital gain लगेगा अगर आपका profit हुआ और किस पे transfer पे और transfer क्या करना है capital assets उसके बाद देखा capital assets क्या होता है सभी property capital assets है लेकिन अगर immovable हुआ तो सब के लिए movable हुआ तो business के लिए और movable personal वाले के लिए नहीं माना जाएगा except कुछ point को रखा गया वहाँ पे नहीं माना जाएगा ठीक है नहीं माना जाएगा तो यहाँ तक किसी को कोई doubt और हमने देख लिया सर ये section भी हमने अच्छे से देख लिया इसमें किसी को डिक्कत परिशानी तो बताईए सर mutual fund 12 से 336 है 236 मन्त दोनों है क्या देखो mutual fund वो वाले listed है आप देखोगे unit आपका off equity oriented mutual fund बोला जाए तब यहाँ आएगा और यहाँ पर unlisted वाले आएंगे या फिर normal mutual fund आएंगे अगर equity oriented हुआ तो तो 12 महने में covered हो जाएगा बाकी है mutual fund का सबसे पुरानी company की बात करें तो UTI है unit trust of India वो mutual fund का starting से काम कर दी है तो उन्होंने एक निकाला हुआ equity oriented fund जिसमें सिर्फ equity share रहेंगे डिवेंचर नहीं रहेंगे वो तो यहाँ covered होगा बाकी यहाँ पर covered हो जाएगा अब बच्चे कहरें सर आपने कहा था कि सर लिस्टिड नॉन लिस्टिड 24 महने में होगा तो सर लिस्टिड में आपका सिर्फ list रखा गया है यही बाकी अगर कुछ हुआ सिर्फ यहाँ पर देखो सबसे पहली बात बोलू न यह 24 महने की category जब मैं graduation में था और 2010 तक infect 24 महने का कोई बात ही नहीं था उन्होंने बोला था या तो 12 महने वाली बात या 36 महने दो ही चलता था दीरे दीरे government ने 24 अब बताओ किसी को capital gain के अंदर long term करने में सरकार का फाइदा है sir long term करने में सरकार का क्यों फाइदा है long term के उपर tax rate है 20 और short term में या तो basic exemption वाला लगता है जैसे कि हमने दिया धाई लाग तक exempt और 5 लाग वो लगता है हमारा किसमे short term में तो सरकार क्या चाहेगे जल्दी से जल्दी इसको किसमे convert करते हैं इसका मान ले long term क्योंकि मान लो आपने 5 लाग रुपए का profit कमाया सपोस करो एक building को बेच करके और वो building बेचा आपने 35 महने में तो long term तो हुआ नहीं short term हो गया तो 5 लाग तक आपका text क्या हो गया 0 सरकार ने उसके long term के दाइरे को घटा के क्या कर दिया short term 24 महने कर दिये यानि जो 36 महने में आपका long term कहलाता था अब किसमे में कर दिया 24 अगर अब 35 महने में बेचा तो क्या कहलाएगा long term जिसके उपर सीधा आपको 20% देना होगा यानि 5 लाग के उपर 20% आपका 1 लाग रुपे सीधा सीधा क्या चला जाएगा text तो सरकार ने अपना benefit सूच है पहले listed share जो थे न वो text free होता था long term में text free लेकिन अभी हाल फिलाल में उन्होंने क्या करा इसके उपर text लगा दिया इसकी भी कहानी देखेंगे पीच इतामराम ने जाने से पहले ये काम करके गए थे के 2018 31 जनवरी से पहले उन्होंने जो speech दिया था तब बोला था यह यह long term होगा तो हम सारी बातों को धीरे धीरे पढ़ेंगे अभी तो बस theoretical part basic basic हम पढ़ रहे है old वाला कितने का है sir 10 year में आपका नहीं कुछ बच्चों ने पुरानी book अगर ले रखिये तो कोई दिक्कत नहीं है content सारा मैंने जो भी 10 year market में available है उस सभी के अंदर ये chart डले हुए है वो सभी के अंदर मैंने पहले ही update करके डाल दिया था लेकिन शिवदास के 10 year के अंदर सारी update ये करा हुआ है कुछ 10 year market में ऐसे available है जिसके अंदर images है और कुछ में images back में है तो फरक कुछ भी नहीं है आप मिला कर देख ले ना कोई फरक नहीं आपको कुछन सारा word to word मिलने वाला है बस उसमें जब दुबारा print हो रहा था तो मैंने थोड़ा बहुत येर वियर चेंज करा है और capital gain का तो आप match कर लोगे कोई भी कुछ भी चेंज नहीं है किसी का कोई doubt बताईए चलिए कर दो